डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम JK board class 11th Urdu के पेपर के लिए एक सैंपल पेपर को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स याद रहे, उर्दू का final paper बिल्कुल इसी पैटर्न में पूछा जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल देखें, दर्ज ज़ैल इक़्तिबासात में से किसी एक को गौर से पढ़कर इसके आखिर पर दिए गए सवालात के जवाब लिखिए। देखिए स्टूडेंट्स, इस पहले सवाल में आपको दो इक़्तिबास दिए जाएंगे, दो में से आपको एक करना होगा। तो पहला सवाल 10 नंबर का है, तो आप इस इक़्तिबास को अच्छे से रीड करें। मैंने ऑलरेडी इसको अच्छे से रीड कर लिया है। तो पहला सवाल है, बुढ़िया ने किस किस को बुरा भला कहा? तो इसका सही जवाब है, बुढ़िया ने जाड़े, गर्मी और बरसात को बुरा भला कहा। दूसरा सवाल है, अब बुढ़िया क्या कर रही है? तो इसका सही जवाब है, अब बुढ़िया सड़क के किनारे बैठी भीख मांगा करती है। तीसरा सवाल है, कौन बड़ के नीचे पहुंचे? तो इसका सही जवाब है, बहू और बेटा बड़ के नीचे पहुंचे। चौथा सवाल है, बुढ़िया की कहानी सुनकर बहू और बेटे ने क्या किया? तो देखो, बुढ़िया की कहानी सुनकर बहू और बेटे ने उसको खूब मारा और घर से निकाल दिया। पांचवा सवाल है, ये इक़्तिबास किस सबक से लिया गया है? तो ये इक़्तिबास लिया गया है सबक एक कहानी से। और इस सबक का मुसन्निफ़ कौन है, यानी राइटर कौन है? तो मिर्ज़ा फ़रतुल्ला बेग। क्लियर। उसके बाद या तो ऊपर वाला आपको इक़्तिबास करना है या फिर ये वाला इक़्तिबास आप कर सकते हैं। आप इस इक़्तिबास को भी अच्छे से रीड करें, मैंने इसको भी रीड कर लिया है। तो आप इसको पहचानें किस सबक से ये इक़्तिबास लिया गया है। तो पहला सवाल है, मुसन्निफ़ ने क्या क्या छोड़ा है? तो मुसन्निफ़ ने पुरानी रिवायात और रस्म रिवाज को छोड़ा है। क्लियर। दूसरा सवाल है, हिंदुस्तान को कौन सी जंजीरें तोड़नी चाहिए? तो देखिए, इसी लाइन में इसका जवाब है, और जवाब है कि हिंदुस्तान को पुरानी जो रिवायतें हैं या पुराने जो रस्म रिवाज हैं उनको छोड़ देना चाहिए। क्लियर। उसके बाद है तीसरा सवाल है कि मुसन्निफ़ को किस चीज़ पर फ़ख्र है? तो मुसन्निफ़ को फ़ख्र है कि जो कुछ उसे विरासत में मिला है उसी पर उसे फ़ख्र है। क्लियर। अगला है, पुरानी रस्में और रिवायतें किस में रुकावट बन जाती हैं? तो हिंदुस्तान की तरक्की में पुरानी रस्में और रिवायात रुकावट बनती हैं।
उसके बाद है, ये इकतबास किस सबक से लिया गया है और इसका मुसन्निफ़ कौन है? तो देखिए, ये इकतबास लिया गया है सबक एक यादगार वसीयत से, ठीक है, और इसका मुसन्निफ़ कौन है? पंडित नेहरू। उसके बाद दूसरा सवाल देखें, हातिम की सखावत या आखिरी कदम का खुलासा लिखिए। तो यहाँ पर आपको चॉइस है, दो में से आपको किसी एक का खुलासा लिखना है। इन दोनों के खुलासे मैंने अपने यूट्यूब चैनल Buniyad-e-Urdu पर अपलोड किए हैं, आप वहाँ से इनको रीड कर सकते हैं। बिल्कुल सादा ज़बान में मैंने ये लिखे हैं। तीसरा सवाल है, दिए गए सवालात में से दो सवालों के जवाब दें। तो देखिए, बहुत आसान सवालात हैं ये ये सभी सवालात अपलोड किए हुए हैं, आप उनको मेरे चैनल पर देख सकते हैं। उसके बाद है, मीर अमन की हालात ज़िंदगी कलमबंद कीजिए या फिर इंशाया निगारी के बारे में अपने ख़यालात पेश कीजिए। तो इंशाया निगारी मतलब इंशाया इंशाया पर नोट आपको लिखना है, ठीक है। तो ये भी मैंने अपलोड किया है, मीर अमन की हालात ज़िंदगी और मीर अमन की जो अदबी खिदमात हैं वो भी मैंने अपलोड किए हुए हैं, आप उनको देख सकते हैं। उसके बाद है, दर्ज ज़ैल अशार में से सिर्फ दो अशार की तशरीह शायर के हवाले के साथ करें। तो आप पहले शेर को पढ़ें, दिल सोच से खाली है, निगाह पाक नहीं है, फिर इसमें अजब क्या कि तू बेबाक नहीं है। ये शेर अल्लामा इकबाल का है। तो ये गज़ल मैंने अपलोड की है, इसकी तशरीह मैंने की है, आप इसको देख सकते हैं। दूसरा है, मायूस होके पलटी जब हर तरफ से नज़रें, दिल ही को बुत बनाया दिल ही से गुफ्तगू की। तो ये शेर लिया गया है जिगर मुरादाबादी की गज़ल से, तो ये भी मैंने अपलोड किया है। आप 11th की प्ले प्लेलिस्ट निकालें, 11th Urdu की प्लेलिस्ट निकालें मेरे चैनल की, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। उसके बाद ये शेर जो है ये आ, मीर दर्द का शेर है, ये भी अपलोड किया हुआ है। उसके बाद चौथा शेर शाद अजीमाबादी का है और ये तो आपने टेंथ में भी किया था और ये भी अपलोड अपलोड है, ठीक है, आप इसको भी देख सकते हैं। या तो आपको इन गज़लों के अशार की तशरीह करनी है या फिर आपको ये जो नज़मों के बंद हैं आप इनकी तशरीह कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अच्छी चॉइस है, ठीक है। तो नज़मों नज़मों के यहाँ पर दो बंद हैं, या तो दो में से आप एक करें या फिर ऊपर जो मैंने आपको अशार दिखाए या फिर आप इनकी तशरीह करें। तो देखें, आप इस बंद को अच्छे से देखें, ये बंद लिया गया है बंजारा नामा से, नज़्म बंजारा नामा से, और ये नज़्म लिखी है नज़ीर अकबराबादी ने। इस नज़्म की तशरीह आपको मिल जाएगी मेरे यूट्यूब चैनल पर, आप अच्छे से वहाँ पर उनको ढूंढें, ठीक है। 11th की प्लेलिस्ट निकालें, बिल्कुल सादा ज़बान में, बिल्कुल एकदम आपको याद हो जाएगा, आप उनको देखें जाकर।
उसके बाद दूसरे नंबर पर ये जो बंद है ये है फ़र्ज़ी लतीफ़ा से लिया गया है और ये है अकबर इलाहाबादी का। ठीक है, नज़म फ़र्ज़ी लतीफ़ा जो है ये बंद वहाँ से लिया गया है और ये नज़म लिखी है अकबर इलाहाबादी ने। उसके बाद है मीर दर्द की गज़ल गोई की खसूसियात बयान कीजिए। गज़ल गोई मानी जो आ, मीर दर्द ने जो गज़लें लिखी हैं उन पर उनकी खसूसियात क्या हैं। ठीक है, तो गज़ल गोई मीर दर्द की करें, ये भी आपको मिल जाएगी। उसके बाद है नज़्म खुदसताई के मरकज़ी ख्याल की वजाहत कीजिए, ये भी मैंने अपलोड किए हैं, आप इनको भी देख सकते हैं। उसके बाद है गज़ल या मसनवी पर नोट लिखिए। देखिए स्टूडेंट्स, गज़ल तो आप टेंथ से ही, टेंथ से बल्कि नाइन्थ से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो नाइन्थ टेंथ में जो गज़ल आपने याद की है आप वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो या तो आप गज़ल को देखें या मसनवी को, दोनों नोट आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। उसके बाद है दर्ज ज़ैल इस्तिलाहात में से दो की तारीफ़ मिसालों के साथ करें। तो देखिए इसको भी मैंने अपलोड किया है, आप देखें जाकर। जैसे पहले नंबर पर है तलमी। ठीक है, तो तलमी क्या होता है कि शेर में किसी तारीखी या मजहबी वाक़े की तरफ इशारा करना तलमी कहलाता है। क्लियर। मक्ता किसको कहते हैं? गज़ल के आखिरी शेर को मक्ता कहते हैं। हुस्न मतला, अगर मतले के फ़ौरन बाद दूसरा शेर भी मतला हो तो उसे हम हुस्न मतला कहते हैं। तशबीह किसको कहते हैं? आप इंग्लिश में तो इसको आपने पढ़ा है। देखो, एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह बयान करना या जाहिर करना तशबीह कहलाता है। ठीक है, तज़ाद का मतलब होता है ऑपोजिट, यानी शेर में दो अल्फाज का एक दूसरे की ज़िद होना तज़ाद कहलाता है। ठीक है, तो ये सब आपको मिल जाएंगे, आप इनको अच्छे से देख लेना। उसके बाद है दिए गए उन्वानात में से किसी एक उन्वान पर 200 अल्फाज का मजमून लिखिए। तो ये सभी मजमून आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे, आप इनको देख सकते हैं। जो टेंथ में आपने याद किए हैं, सॉरी टेंथ में याद किए थे, आप वही मजमून जो है वो लिख सकते हैं। उसके बाद अपने बड़े भाई की शादी पर दोस्त के नाम दावत का ख़त, या तो आप यहाँ पर आपको तीन दिए जाएंगे, तीन में से आपको एक करना है। या तो आप ये ख़त लिखें, या तो ये एक इश्तिहार आपको तहरीर करना है, और या तो फिर एक अखबारी रिपोर्ट है, ये आपको तहरीर करनी होगी। ठीक है, तो आप इनको देख लेना। उसके बाद है दर्ज ज़ैल सवालात में से दो के जवाब तफसील के साथ लिखिए। देखिए स्टूडेंट्स, ये चार सवाल मैं आपको बताता हूँ। ये चार सवाल ऐसे हैं कि यही आपको एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। ये फिफ्टीन मार्क्स के हैं। तो इनमें से अगर आप पहले तीन को अच्छे से रीड करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, तो आपको यकीनन यही पूछे जाएंगे। ये तो पूछे ही जाने हैं, पहले तीन तो पूछे ही जाने हैं। ठीक है, तो आप इन पहले तीन सवालात को अच्छे से याद करें। ठीक है, तो उसके बाद आखिरी सवाल है मारूजी सवालात। मारूजी मतलब एमसीक्यूज़ हैं ये, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर पहला सवाल क्या है कि अलामा इकबाल कहाँ पैदा हुए, तो ये हुए थे सियालकोट में। दूसरा है मोहल्ले की होली किसका ड्रामा है, तो ये है अतर परवेज़ का। उसके बाद है रात और रेल किस शायर की नज़्म है, तो ये नज़्म है मजाज की। दावत का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो दावत जो है ये इंशाया है, ठीक है। उसके बाद है हमारी दरसी किताब का नाम क्या है, तो ये है बहारिस्तान उर्दू। उसके बाद है दर्ज ज़ैल हरूफ की अकसाम में से पर से तक वगैरह किसकी मिसालें हैं, ये आपने टेंथ में भी किया है, तो ये है हरफ जार की। उसके बाद मीर हसन का असली नाम क्या था, मीर हसन का असली नाम था मीर गुलाम हसन, मीर गुलाम हसन। तो नज़्म के मानी क्या है, नज़्म के मानी है मोती परोना, ठीक है। मसनवी सहरुल बयां किस शायर की मसनवी है, तो यह है मीर हसन की। आखिरी है कि शेर ने कुत्ते को मारा, इस जुमले में मारा क्या है, तो ये भी आप टेंथ से करते आ रहे हैं, तो इस जुमले में मारा है आ, फेल, ठीक है। शेर कौन है, शेर है फाइल, कुत्ते यहाँ पर मफूल है, मारा यहाँ पर फेल है, क्लियर। तो स्टूडेंट्स आपका पेपर बिल्कुल इसी पैटर्न में पूछा जाएगा और थर्टी टू फोर्टी परसेंट इसमें से भी आपको एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।